हालो फ्रेंज कैसे आप सभी तो आज हम बनाने जा रहे हैं बिंस और प्यास की बहुत ही आसान सी रेसिपी और खाने में बहुत जादा ही मज़ेदार जिनको बिंस नहीं पसंद है वो भी आज से खाने लगेंगे यह हमारा वादा है सबसे पहले आप बिंस को इस साइज में कट कर ले और प्याज इतना बिंस ले उतना ही आप प्याज ले उसके बाद एक इंच अदरक और एक पूरे पॉरे पॉर्ट मैंने लासन छ करे लिए और दोहरे मिर चाप ले ले इसे आप साइड करकि अभी रंख ले अब आप एक कडाई ले लिए कडाई में आफ रिफायंट ओए डाले अगर आपके पास सर्शो टेल भी तो सर्शो टेल बशडूर डाले वेरे पास अभी नहीं है स़ले इसलिए मैंने चॉप्ट नहीं किया है आप इस तरह से डाले आपको बहुत जादा ही टेस्टी लगेगी हरी मिर्च मैंने काट लिया है बारिक इस तरह से आप देख सकते हैं और थोड़ा सा मैंने करी पत्ता लिया है करी पता तो आप कोई भी रेसिपी बनाए उसमें डाले ही क्योंकि तक प्याज हमारे गल रहे हैं तब तक आप सभी को मैं अपना होम गार्डनिंग दिखाती हूँ ये देखिए ये मैंने मार्केट से लाया है बहुत ही खुबसूरत सा पौधा है फूल का और ये वीडियो मेरी अपलोड हो चुकी है आप अगर चाहे इंट्रेस्टेट है तो देख सकते हैं रोही मॉम चैनल पर अपलोड हो चुकी है और थोरा सा देखिए प्याज गलने के बाद मैंने इसमें बिंस को एड़ कर दिया है ये देखिए और इसे आप लगातार चलाते रहें कभी-कभी आप ढग ढग के भी पकाए क्योंकि बिंस का पकना भी जरूरी है ये देखिए पीच-पीच मैं इसे ढग भी दे रही हूं इसे मैंने थोरा सा जूम करके दिखाने की कोशिझ किया है ये देखिए मेरा बिंस और प्याज बिल्कुल भी चिपके नहीं है क्योंकि मैं इसे मीडियो फ्लेम पे पुरा पॉसेस कर रही हूँ आप कोई भी रेसि आप डालना चाहें इसमें डाल सकते हैं मैंने यहां पर एक चमच नमक लिया है एक चमच मैंने हल्दी लिया है वन थर्ड मैंने कस्मीरी लाल मिर्च लिया है या फिर आप देगी मिर्च का भी यूज कर सकते हैं वन थर्ड मैंने धनिया लिया है थोरा सा मैंने गरम मसाले लि अब आप इसे लो फ्लेम कर दे बिल्कुल क्योंकि मसाले पढ़ने के बाद थोरा सा एक दूसरे में चिपकने का चांस होता है और चिपकने के बाद स्वाद में थोरा अंतर आ जाता है तो आप कोशिज करें कि इस यह चिपके नहीं कोई भी रह अब आप इसे चपाती के साथ भी खा सकते हैं पूरी के साथ भी खा सकते हैं क्योंकि यह प्याज की जो भुनाइ大概 अच्छे से हुई है 10 अब आप अपने घर पर बनाईए बमली के साथ खाएं इंजुए कीजिये रूई मॉम फैमली आपके लिए हर दिन एक नया-इड रेसिपी लेकर आएगी तो अगर बीडियो पसंद आए तो लाइक से और सब्सक्राइब जरूर कीजिए तो बस आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ